काफ़ी ठीक है। मुझे लगता है कि ज़ाहिर सी बात है, अगर आप अगर आप हर विश्वास के सिद्धांत में एक कंट्राडिक्शन को देख रहे हैं तो आपने बिल्कुल जायज़ सवाल जायज़ सवाल उठाया आपने। त्रिएकता का जो सिद्धांत है, जो कि बात करता है एक में ही तीन का होना, ईश्वरत्व में वन बीइंग में तीन पर्सन्स। तो आइए मैं कोशिश करता हूँ इसे समझाने की जितना बढ़िया मैं इसे कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि ये नस को, उस दिल की नस को जो कि क्रिश्चियनिटी के विश्वास के बारे में है, उसे छूता है। सी एस लुइस ने अपनी एक किताब में इसे बहुत ही साफ तौर से ठीक ठीक विवेचना की है, तुलना की है इंसान और परमेश्वर के बीच में। और उन्होंने कहा है कि अगर आप इस जीवन की एक डिमेंशन को लें और उसमें एक दूसरी डिमेंशन को जोड़ें और फिर तीसरी एक डिमेंशन को जोड़ें, तो हर एक जुड़ने वाले डायमेंशन के साथ आपके पास हो जाती है एक बड़ी क्षमता, एक ज़्यादा बड़ी संभावना जिसके जिसके द्वारा आप उसे सच बना सकते हैं। अगर आपके पास एक ही आयाम है तो आपकी सीधी लकीर होगी, अगर आपके पास दो आयाम है तो आपके पास एक आकृति होगी, तीसरे आयाम के साथ आपके पास एक वस्तु होगी। और उन्होंने कहा कि अगर आप इन डिमेंशन को तोड़कर छोटा करते हैं तो जो मूल अंश होंगे वो तो सेम ही रहेंगे, लेकिन उन अंशों से जो बनेगा उससे आपके पास ज़्यादा संभावना होगी उसे समझने की। तो अगर आपके पास सीमित प्राणी है, फाइनाइट बीइंग है, एक आकस्मिक प्राणी है, एक लिमिटेड बीइंग है, तो आपके पास सिर्फ एक डिमेंशन है जिसमें आप उस प्राणी का स्वभाव बता रहे हैं। अब आप उसमें इस संभावना को जोड़ दीजिए कि एक इन्फिनाइट बीइंग है, एक अनंत प्राणी है, एक अनकॉज्ड बीइंग और एक एक ऐसा प्राणी जो किसी पर निर्भर नहीं है। तो आपके पास एक संभावना पैदा हो जाएगी एक जटिल प्राणी की, एक कॉम्प्लेक्स बीइंग की। और इसके लिए मैं आपको एक ये इलस्ट्रेशन देना चाहूँगा। आप यहाँ तक कि इतना ज़्यादा मत कीजिए कि परमेश्वर के अंत स्वभाव से शुरू करें और फिर यहाँ नीचे आएं। आप यहीं से शुरू कीजिए जहाँ पर हम हैं कि इसका क्या अर्थ हो सकता है। मछुआरों को भी मालूम था कि एक और तीन के बीच में क्या अंतर है। पौलुस रब्बी को भी एक और तीन के बीच में अंतर मालूम था। लूका वैद को भी पता था एक और तीन में अंतर होता है। ये लोग कोई सिरफिरे नहीं थे जो चारों ओर घूम इसलिए रहे थे कि किसी नए सिद्धांत को वो मंजूर करा दें, ताकि ऐसा हो जो कि मैथमेटिकली बेतुकापन होगा। वो बात कर रहे थे परमेश्वर के अस्तित्व में पाए जाने वाली जटिलता के बारे में कि ईश्वरत्व के अंदर मैं और तुम प्रकार का एक संबंध भी पाया जाता है। तो जिस जगह हम हैं यहाँ से उस जगह जाना जहाँ परमेश्वर है, मैं समझता हूँ कि इस तरह का तर्क रखना खतरनाक हो सकता है, और वो ये है जो आज तक सबसे बड़ी खोज फिलॉसफी के बारे में रही है वो रही है अनेकता में एकता के बारे में। सबसे बड़ी खोज यूनिटी इन डाइवर्सिटी ही रही है। पुराने ग्रीक फिलोसफर्स इसे देख रहे थे और उनमें से एक चार ही यूनिटीज तक पहुंच पाया।
ज़मीन, आग, हवा और पानी। तो उसके कुछ स्टूडेंट सामने आए और उन्होंने कहा, अरे ये तो चार है, एक नहीं है। तो इसके लिए क्विंटेसेंस नाम का एक शब्द निकाला गया, वो पांचवा तत्व जो कि इन चार तत्वों को एक साथ रखता है। शब्द यूनिवर्सिटी भी अनेकता में एकता को ही दिखाता है। सारे अमेरिकन कॉइन्स पर इप्लूरिबस यूनम आपको मिलता है, जिसका मतलब है कि कई में से एक निकालना। अब आप अनेकता में एकता का जो असर पड़ा है उसे कैसे वर्णन करेंगे, क्योंकि उसी से संसार बना है। आप और मैं उस प्रभाव का हिस्सा बने हैं। हमें अनेकता में एकता इस ब्रह्मांड के निष्कर्ष के रूप में मिली है। हम अनेकता में एकता के प्रभाव को सिर्फ एक ही तरीके से परिभाषित कर सकते हैं, और वो है कि जब हम उसे पहला कारक यानी कि परमात्मा समझें। और अनेकता में एकता Trinity के अंदर ही मिलती है, हमारी Trinity की कम्युनिटी के अंदर। और अगर आप इसे स्वीकार नहीं करते हैं तो आपको दरअसल इससे भी बड़ी एक समस्या होने वाली है। मिसाल के तौर पे इस्लाम के खुदा के कॉन्सेप्ट में जो कि बिना बटा हुआ ईश्वर है अल्लाह, जाहिर सी बात है कि वो क्रिश्चियंस पर बार बार ये चीज़ थोपते भी हैं कि आपके तो कई खुदा हैं, आपके तो कई खुदा हैं, और जबकि ऐसा है नहीं। तुम्हारा परमेश्वर यहोवा एक ही है। Trinity की जो जटिलता है उसमें ईश्वरत्व के अंदर एक मैं और तुम प्रकार का संबंध आई यू रिलेशनशिप पाई जाती है। अगर आप एक बिना बटा हुआ ईश्वर लेकर चल रहे हैं Trinity से अलग, तो आपको एक फिलोसॉफिकल प्रॉब्लम और होने वाली है कि अगर कभी परमेश्वर ने कहा है कि मैं प्यार करता हूं, तो किसको वो प्यार करता था क्रिएशन से पहले? अगर ईश्वर ही कहता है कि मैं बोलता हूं, तो वो किससे बोल रहा था क्रिएशन से पहले? तो बातचीत, स्नेह और प्यार ये ईश्वरत्व में आदि से ही पाया जाता है, जिसमें परमेश्वर अपने Trinity के समुदाय के अंदर बोलता है, उसके अंदर प्रेम करता है। सिर्फ मसीही विश्वास ऐसा है जिसमें प्रेम ने जीवन को जन्म दिया है, बाकी दूसरे किसी भी विश्वास में जीवन पहले आया और प्रेम बाद में। तो हमें अपने शब्दों में यह मानना पड़ेगा कि प्रेम करने के लिए कोई है नहीं। लेकिन अगर आप Trinity के कॉन्सेप्ट को देखेंगे तो प्रेम वहां आपस में ही दिखाया गया है। यीशु की प्रार्थना भी थी, तुम और मैं वैसे ही एक होंगे जैसे कि मैं और मेरा पिता एक हैं। तो मैं बस आपसे ये कहना चाहूँगा, जैसा मॉर्टिमर एडलर ने कहा, वो एक बड़ा यहूदी फिलोसफर था जो कि बाद में मसीह में आया था। उसने कहा यह ज़रूरी है कि परमेश्वर के अंदर मैजेस्टी भी पाई जाए और उसके अंदर मिस्ट्री भी पाई जाए। और उन्होंने कहा कि Trinity का यह रहस्य एक प्रकाशन है कि कैसे परमेश्वर अपने आप में कंप्लीट है। एक अस्तित्व में तीन शख्सियतें हैं जो कि प्रेम और भाषा से एक दूसरे से संबंधित हैं। किसी जानकार गणितज्ञ को यह बताने की ज़रूरत नहीं है सुसमाचार के चारों लेखकों को कि एक और तीन सेम नहीं होते। हाँ, ऐसा दिखने के बावजूद भी वे बहुत पक्के थे और बहुत पर्पसफुल थे कि Trinity के सिद्धांत को सामने लेके आए।
अगर आप अपने दिल में झांकें और मैं अपने दिल में झांकूं। आप जानते हैं, हमारी बेटियां जो कि इंडोनेशिया में मैंने कल बताया था, वो कल इंडोनेशिया से निकल गई हैं थाईलैंड के लिए। वो सुनामी रिलीफ का हिस्सा है। मेरी दो बेटियां, वो अभी अपने ट्वेंटीज़ में ही हैं। आज सुबह मैंने उनसे बात की जब वो चियांग माई थाईलैंड पहुंची। उसने कहा, डैड, हमने अपनी ज़िंदगी में ऐसा पहले कभी कुछ नहीं देखा है। जो हम अभी देख कर आ रहे हैं वो हमने पहले कभी नहीं देखा है। लाशें अभी भी तैर रही हैं किनारे पर और कटे हुए हाथ पैर भी अभी आते ही जा रहे हैं किनारे पर। आपको मालूम है 48 घंटे अभी वो वहीं रहेंगे, कुछ खाना नहीं, कुछ पीना नहीं, कोई बाथरूम जैसी कोई चीज़ नहीं वहाँ। ऐसा क्या है जो कि इंसानियत को ऐसे फंसे हुए और असहाय लोगों के बीच में खींच कर ले जाती है? मैं समझता हूँ कि ये इंसानों के प्रति हमारा प्रेम है जो हमें वहाँ ले जाता है और ये सब करवाता है। अगर प्रेम जीवित होने का केंद्र है और परमेश्वर प्रेम है, तो ये Trinity में भी दिखाई देता है, जैसे कि हम संबंध के भूखे हैं। आप भी रिश्तों के भूखे हैं और मैं भी रिश्तों का भूखा हूँ, और ये हमें होली Trinity के अंदर दिखाई भी देता है, जहाँ पिता पुत्र से प्रेम करता है और पिता और पुत्र मिलकर पवित्र आत्मा को भेजते हैं। क्या ये एक और तीन है? नहीं। मेरा विश्वास है कि ये एक में एक है एक तरह से और एक में तीन है दूसरी तरह से। ये मैथमेटिकल इशू नहीं है, ये उसके अस्तित्व का स्वभाव है। ये अनेकता में एकता है Trinity के समुदाय के अंदर। ये मैजेस्टी और मिस्ट्री एक साथ है। और मेरा विश्वास है कि जब हम परमेश्वर से फेस टू फेस मिलेंगे तो हम ये समझ पाएंगे कि क्यों उसने हमें ऐसा बनाया कि हम रिश्तों के भूखे अपने आप में होते हैं। Thank you.
Thank you.